Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम ये एकदम लाइट वेट सा बेस बनाने वाले हैं। आप देखिए, कोई भी अस्तर या कुछ भी मैंने नहीं लगाया, सिर्फ नेट का फैब्रिक और एक लेस से हमने इसे बना दिया है। साथ में मैंने डोरी यूज की हुई है, तो आप बहुत इजी तरीके से इसे बना सकते हैं। मैं तीन नंबर के कान्हा को आपको पहना के दिखा रही हूँ, बट सेम ड्रेस आप चार नंबर को भी पहना पाएंगे। आपको इसे पहनाने या बनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। बस पगड़ी हमें थोड़ी सी लंबी करनी होगी, मैंने आपको वीडियो के एंड में बताया हुआ है, आप देख लीजिएगा एंड तक, तो आपको समझ में आ जाएगा कि चार नंबर के लिए हमें क्या करना होगा। बाकी ये नेफा वगैरह जो देख रहे हैं सब मैंने सीधी पट्टी की हेल्प से बनाया और लगाया हुआ है। इसे बनाने में मुझे थोड़ी सी भी प्रॉब्लम नहीं हुई और आपको भी नहीं होगी। बहुत ही ईजिली और बहुत ही झटपट से आप काफी हैवी सी, देखने में हैवी बट रहेगी हमारी लाइट वेट सी पोशाक बना के रेडी कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइज, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहां पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Amriti fashion villa fifty, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बहुत झटपट से ये ड्रेस बन के रेडी हो जाती है। यहाँ पे मेरे पास गोल्डन डोरी दिखी नहीं तो मैंने सिल्वर लगा दी है, बट आप गोल्डन लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। वैसे मैंने इसे अंदर कर दिया है, फिर भी देखिए थोड़ी थोड़ी सी हमारी दिख रही है। जिससे मैंने चोली बांधी है वो भी हमारी थोड़ी थोड़ी सी दिख रही है, और जिससे डोरी बांधी है वो भी थोड़ी थोड़ी सी दिख रही है। तो देखिए कुछ इस तरह की ड्रेस हमारी बन के रेडी हुई है। साथ में मैंने आपको मैचिंग की कैप भी बनाना बताया हुआ है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेती हूँ। तीन नंबर के कान्हा को पहना के आपको दिखा दिया मैंने, चार नंबर को भी आप पहना सकते हैं। चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया हुआ है। आप जब सिंहासन में बैठाएंगे तो इस तरह से पूरा एकदम सर्कल आएगा। वैसे भी देखिए ये खड़ी है हमारी ड्रेस। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे लिया हुआ है, नेट का फैब्रिक है हमारा। साढ़े चार इंच इसकी हमने चौड़ाई और लंबाई हमने चालीस इंच रखी है। सिंगल फैब्रिक है हमारा। हमने यहाँ पे देखिए इस तरह से ऐसे प्लेट बनानी है। ये एक दूसरे के ऊपर हम ऐसे चढ़ाते हुए प्लेट को बनाएंगे। ये देखिए बहुत इजी है, इसमें बहुत ज़्यादा आपको ध्यान देने की जरूरत नहीं है कि प्लेट हमारी नीचे से बराबर हो ऊपर से बराबर हो, क्योंकि हमें इसे बाद में कट ही करना है। फिर भी आप थोड़ा सा ध्यान दें किसी लिए। अभी आप देखिएगा हम इसे कैसे कट करेंगे। मैंने सिलाई को लॉक किया, जो ही लास्ट प्लेट स्टिच हुई सुई हमारी अंदर गई। फिर से हम यहाँ पे इस तरह से ऐसे प्लेट बनाएंगे। ये देखें हमारा ये नेट का फैब्रिक जो है ये शाइनिंग वाली नेट है, आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगी, नहीं तो बहुत जल्द सेल स्टार्ट होने वाली है, तो आप मुझसे भी परचेज कर सकते हैं। आप मुझे seven two three seven eight six two four three nine इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज कर लीजिएगा, बहत्तर सैंतीस छियासी चौबीस उनतालीस। बाकी सेल जब भी स्टार्ट होगी तो मैं कम्युनिटी पोस्ट कर दूंगी अपने दोनों चैनल पे, और आप में से जिनको भी नहीं पता है तो आप मेरा दूसरा चैनल भी जाके चेक कर सकते हैं, डिज़ाइन बाय अमृति। वहाँ पे भी मैं आपको बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बनाना सिखाती हूँ, तो आप देख लीजिएगा। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे हम इसे प्लेट को बनाएंगे। ये देखिए आपके सामने ही बना रही हूँ। तो चलिए मैं बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है।
ये देखिए हमने यहाँ पे इतने फैब्रिक से प्लेट बना लिया। अब फिर से हमने सेम मेज़रमेंट का एक पीस और लिया है। इसे आप देखिए हम किस तरह से ज्वाइंट करते हैं। यहाँ से ऐसे पहले मोड़ लेंगे। मोड़ने के बाद यहाँ पे हमें इस तरह से अपनी प्लेट के ऊपर ही रखना है। ये देखिए, ये ऐसे करके और रखने के बाद इस पे हम एक बार सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, बस एक बार सुई हमारी अंदर गई, पीछे से उठा लेना है और उठाने के बाद हमें इसे प्लेट बनाते चले जाना है। फिर जैसे हम अभी तक बना रहे थे वैसे ही। अगर आपको लगता है कि आपकी बहुत घनी प्लेट नहीं बन रही है तो मैं आपको बताती हूँ कि आप कैसे बनाइए। ये देखिए, एक दूसरे के ऊपर हम चढ़ा तो रहे ही हैं तो ऐसे ही हम पाँच छः प्लेट को इस तरह से एक दूसरे के ऊपर चढ़ा लेंगे। और चढ़ाने के बाद हमें क्या करना है, देखिए इस पर ऐसे अपनी चार उंगली रखनी है और यहाँ वाली हमने अपने इंडेक्स फिंगर से इसे इस तरह से ऐसे इसके पास कर देना है सिलाई के। बस ये जब सिलाई के पास जाएगा तो जो यहाँ पे आपकी एक इंच की दूरी रहेगी वो आपकी आधे इंच में चली जाएगी। जस्ट हमारा एकदम आधा हो जाता है। ये देखें, ये इसी तरह से यहाँ पे हमें अपनी पूरी प्लेट बनानी है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपनी पूरी प्लेट बना लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे सिल दिया है, काफ़ी घनी प्लेट हमारी आई है। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे आप देखिए इसकी कमर को मेज़र कर लेना है। तो कमर हमारी जो आ रही है पाँच दशमलव दो पाँच इंच, आप पाँच इंच के करीब में मारिए। ये तो हमारी इतनी एकदम सिंगल फैब्रिक है, फैब्रिक है एक्स्ट्रा, तो पाँच इंच हमारी इसकी कमर है। हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने ये देखिए तीन इंच चौड़ाई का पीस लिया है, इसे इस तरह से मोड़ेंगे, एक बार और मोड़ना है और ये उल्टा करना है इसे, ये देखिए, और एकदम सिंपल इसे सीधा रख के सिल देना है। ये एकदम सिंपल सीधी सी पट्टी ली है मैंने, तो चलिए सिल देती हूँ, फिर आगे बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने इसे सिल दिया है। सिलने के बाद यहाँ से हाफ इंच एक्स्ट्रा रख के बाकी का कट कर लेंगे और कट करने के बाद हमें इसे देखिए इस तरह से ऐसे सीधी साइड लेके आ जाना है। सीधी साइड लाने के बाद यहाँ पे ऐसे मोड़ेंगे, मोड़ने के बाद देखिए एक बार और मोड़ेंगे। इसीलिए हमने थोड़ा चौड़ाई का फैब्रिक लिया था क्योंकि देखिए डोरी हमारी आर पार दिखेगी अगर आप तीन इंच चौड़ाई नहीं लेंगे तो। हम इस तरह से यहाँ पे अब रख के सिलाई लगाएंगे। यहाँ पे सिलाई लगाते वक्त आपको ध्यान देना है कि आपको डोरी के ऊपर से सिलाई नहीं लगानी है और दूसरी चीज सिलाई को लॉक जरूर करें स्टार्टिंग और एंड में। चलिए सिलती हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे सिल दिया, इसकी कमर हमारी रेडी हो गई है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इसे इस तरह से देखिए नॉट लगा देनी है। हम कमर को इस तरह से खींच के और बांध देंगे। आप देखिए हमने एकदम सिंपल सीधी पट्टी की हेल्प से बनाई है, बट हमारी कमर जो है वो एकदम प्रॉपर गोल हो रही है। ये देखें ये हमने यहाँ पे बांध दी है डोरी। डोरी बांधने के बाद यहाँ पे हम इसे बराबर करेंगे और बराबर करने के बाद यहाँ एक दूसरे के ऊपर हम इस तरह से ऐसे रख लेंगे।
ये देखिए, ये इस तरह से एक दूसरे के ऊपर हमने रखा। रखने के बाद हम यहाँ पे एक पिन कर देंगे और पिन करने के बाद यहाँ पे इसकी जो प्लेट हमारी आ रही है, इसे थोड़ा सा जहाँ पे हल्की कम दिख रही है, यही वाली साइड आपको थोड़ी सी कम दिखेगी, यहीं पे हम इस तरह से इसे थोड़ा सा बराबर करेंगे। बाकी पूरे पे हम एक बार हल्के हाथों प्रेस लगाएँगे। प्रेस आपका बहुत गर्म नहीं होना चाहिए, अगर गर्म होगा तो फिर ये नेट का फैब्रिक है, बहुत जल्दी जल जाएगा। ये देखिए मैंने इसे प्रेस करने के बाद हल्का हल्का सा कट कर दिया चारों साइड से, जिससे इसका एकदम अच्छा सा राउंड सा शेप आ गया है। अगर मैं इसका डायमीटर बताऊं तो देखिए नौ इंच है इसका डायमीटर। हमें क्या करना है, अब इस पे थोड़ा सा ऊपर से एक सिलाई लगा लेनी है, एकदम नीचे से नहीं लगाएंगे, हल्का सा ऊपर से एक सिलाई लगा लेंगे। चलिए सिलाई लगा लेती हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अब इसी सिलाई पे हम अपनी ये गोल्डन कलर की लेस अटैच करेंगे। चलिए कर लेती हूँ। ये देखिए हमारी यहाँ पे ड्रेस कंप्लीट हो गई है, सिर्फ और सिर्फ नेट के फैब्रिक से। आप देखिए कितनी हल्की है, आर पार हमारी दिख रही है और कितनी खूबसूरत सी हमने पोशाक बना दी है। यहाँ पे आप चाहें तो थोड़ा सा गोल्डन नग वगैरह लगा के इसे देखने में हैवी कर सकते हैं। बाकी ये रहेगी एकदम हमारी लाइट वेट, गर्मियों में बिल्कुल कंफर्टेबल सी ड्रेस है। आप इसे ईजिली बनाइए और अपने कान्हा जी को पहनाइए। तो चलिए अब मैं इसके साथ चोली आपको बनाना बताती हूँ। तो चोली के लिए मैंने यहाँ पे फैब्रिक लिया हुआ है, इसकी चौड़ाई मैंने यहाँ साढ़े चार इंच रखी है। हमें क्या करना है अभी लंबाई भी बताऊंगी, क्योंकि इसी में मैंने पगड़ी के लिए भी फैब्रिक लिया हुआ है। तो पहले हम इसकी चौड़ाई ही देख लेते हैं। देखिए दो बार हमने इस तरह से मोड़ा और एक बार और मोड़ के इस पर सिलाई लगा लेंगे। चलिए सिल लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको इसकी लंबाई भी बता दूंगी, चोली के लिए भी और पगड़ी के लिए भी। ये देखिए सिलाई के ऊपर से मैंने ये लेस भी अटैच कर ली है। अब अगर मैं आपको इसकी लंबाई बताऊं तो आप पहले पगड़ी की देखिए। पगड़ी के लिए मैंने यहाँ पे ये आठ इंच लंबाई ली हुई है, इसे हटाते हैं और आप चोली वाली देखिए तो चोली के लिए जो है वो मैंने नौ इंच लंबाई ली हुई है। हमें क्या करना है, इसे इस तरह से मोड़ना है। मोड़ने के बाद हम इसे सेंटर से कट कर लेंगे। कट करने के बाद यहाँ पे हम थोड़ी दूर ऐसे तिरछी सिलाई लगाएंगे। चलिए सिल देती हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे सिल लिया है। अब सिलने के बाद हम इसे ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद देखिए हमने यहाँ पे डोरी ली है। डोरी को यहाँ पे ऊपर रख के सिल देंगे तो हमारी चोली जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। चलिए सिल लेती हूँ।
ये देखिए हमारी यहाँ पे चोली कंप्लीट हो गई है। अब हमने यहाँ पे ये पगड़ी वाला ले लिया है पीस। हमें क्या करना है, ये देखें, ये इस तरह से हम ऐसे मोड़ेंगे, लेस हमारी नीचे की साइड से आनी चाहिए। मोड़ने के बाद एक बार इधर से हमें लगा देना है और दूसरे को इधर से लगा लेना है। ये देखें, ये कुछ इस तरह का हो जाएगा। यहाँ पे लगाने के बाद ये नीचे की साइड हम सिलाई लगा देंगे। ये देखें, ये जो दो पीस हमने यहाँ पे ज्वाइंट किया है, इन्हीं दोनों पे हमें मशीन से ही सिलाई लगा देनी है, तो ये हमारी पगड़ी भी कंप्लीट हो जाएगी। ये देखिए, यहाँ पे हमारी पगड़ी भी रेडी हो गई है, एकदम सिंपल और आसान तरीके की। लाइट वेट हमारी चोली भी है और ये हमारी ड्रेस भी है। और ये रहे हमारे कान्हा जी। तो सेम ड्रेस आप तीन नंबर, ये देखिए तीन नंबर के हैं और यहीं पे ये चार नंबर के हैं। तो तीन और चार दोनों साइज़ को आप पहना पाएँगे। तो चलिए पहना के दिखा देती हूँ। तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे जो ड्रेस है मैंने तीन नंबर के कान्हा को पहना दी है। चार नंबर को भी बहुत ईजिली आ जाएगी। बस पगड़ी में आपको हाफ़ इंच एक्स्ट्रा रखना पड़ेगा लंबाई, उसके बाद आप इसे चार नंबर के लिए भी बना सकते हैं। वैसे ये ऐसे भी आ जाएगी, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, बट अगर आप बाल वगैरह लगा के पहनाते हैं तो हो सकता है कि थोड़ी प्रॉब्लम हो। ऐसे तो ये एकदम अच्छे से आ जा रही है। आप देखिए कितना ईजिली आ गई है, काफ़ी अच्छे से फिट हो गई है। तो पहना के मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दिया। अगर आपने स्टार्टिंग में वीडियो स्किप कर दिया है तो आप जाकर चेक कर सकते हैं। I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।